Hello guys, it's all about today. So रात के बज रहे थे 12:38 और आज का टाइम जो था वो है एनसीईआरटी ज्योग्राफी को ख़त्म करने का टारगेट। सो हम बैठ चुके थे अपने भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत को कंप्लीट करने के लिए। एक्चुअली ये बुक मैंने पहले भी पढ़ रखा था, लेकिन कहते हैं ना कि बेस अगर मजबूत हो तो आदमी का जो छत होता है वो ज़्यादा मजबूत होता है। सो उसको देखते हुए सबसे पहले मैंने सोचा कि काफ़ी दिन हो गए थे जो है हमारा ज्योग्राफी को रिवाइज़ किए हुए। सो सबसे पहले इसमें मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ पे 16 चैप्टर्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है UPsc के पॉइंट ऑफ व्यू से। हाँ, कुछ ऐसे चैप्टर्स भी इसमें हैं जिसको आप इग्नोर कर सकते हो, लेकिन मैं कहूँगा कि अगर आपके पास एक्स्ट्रा टाइम हो तो उस चैप्टर को ज़रूर कवर कर लो। हालांकि इस बुक में कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि आपको बहुत काम आने वाले हैं, लेकिन साथ में कुछ ऐसे पॉइंट्स भी हैं जिसको आप इग्नोर करके चल सकते हो। अभी मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ कि किस पॉइंट को किस तरीके से अगर वहाँ पे आप लाइनिंग करोगे या फिर हाईलाइट करोगे तो वहाँ पे आपके लिए जब आप रिवाइज करोगे तो यूज़फुल हो सकता है। वैसे तो इस बुक में बहुत सारी जो है वो काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड लेवल में एक्सप्लेनेशन किया गया है, लेकिन कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिसको बाय मिस्टेक प्रिंट किया गया है, उसको इग्नोर करते हुए चलना है। तो इस स्टडी में मैं आपको बताने वाला हूं कि जब भी हम एनसीईआरटी पढ़ते हैं, जैसा कि हमें पता होता है कि UPsc की बेसिक के लिए एनसीईआरटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, तो उसमें जो ज्योग्राफी होता है, अगर आप 11th और 12th की ज्योग्राफी की बात करोगे तो UPsc के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है वो बुक। इसमें आपको बेसिक ऐसे ऐसे आइडियाज़ प्रोवाइड होंगे जो कि आपको आपके आंसर राइटिंग के स्किल को बहुत ज़्यादा इन्हेंस करने वाले हैं। सो यहाँ पे आप दो चीज़ कर लो। सबसे पहले मैं जब पढ़ने बैठता हूँ ना तो दो चीज़ लेके बैठता हूँ, एक पेंसिल और साथ में हाइलाइटर। बहुत लोगों को मैंने देखा है कि हर जगह पे वो हाईलाइटिंग कर देते हैं, लेकिन मैं क्या करता हूँ ना कि जो बेसिक पॉइंट मुझे लगता है वहाँ पे, जैसे आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने पेंसिल मार्क किया है, जैसे यहाँ पे हम लोग पढ़ रहे हैं भूकंपीय तरंगे और उससे पहले internal structure of the earth यानी कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि हर एक पॉइंट को ही हम पूरा का पूरा हाईलाइट कर दें। जैसे आप देख सकते हो कि यहाँ पे भूकंपीय तरंगे यानी कि अर्थक्वेक वेव्स के बारे में पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे दो तरीके की वेव्स होती है, एस वेव्स और पी वेव्स। तो इसको हम लोग समझना है, ना कि वहाँ पे हर जगह पूरा का पूरा बुक को ही हाईलाइट करते हुए निकल जाना है। ये सब बेसिक चीज़ें हैं जो कि मुझे उम्मीद करता हूँ कि आपको भी पता होगी। मुझे पता है कि आपके मन में एक सवाल आ रही होगी कि क्या ये जो एनसीईआरटी मैंने बोल रखा है ये 16 चैप्टर के 16 चैप्टर इम्पोर्टेंट है या ना। तो इसका जवाब जब आप बुक देखोगे तो यहाँ पे बहुत सारे 16 चैप्टर्स के अलग अलग टॉपिक्स हैं जिसको आप अच्छे से देखोगे तो आपको पता चलेगा। जैसे मैं उदाहरणार्थ में आपको बता दूं।
सो गाइज, यहाँ पे मुद्दा ये उठता है कि एनसीईआरटी में जो सारे के सारे बुक्स हैं इसमें सारा पढ़ना है या नहीं पढ़ना है। बहुत सारे ऐसे कंफ्यूजन मैंने देखे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स को देखे हैं। तो मेरे पास बेसिक आइडिया है, मैं अपने आप को एज अ टीचर नहीं एज अ स्टूडेंट समझ के अपने एक्सपीरियंस को इस वीडियो के थ्रू शेयर कर रहा हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें and don't forget to press the bell icon for getting new notification. So साथ में मैं यहाँ पे ये बता रहा था यहाँ पे कि इसमें जो सारे चैप्टर्स है, सबसे पहला सवाल यहाँ पे ये आता है कि एनसीईआरटी की जो कक्षा 6 से लेके 12वीं तक की जो बुक है वो सारा के सारा ख़त्म करना है या नहीं। तो अब मैं बोलता हूँ यहाँ पे कि डिपेंड करता है कि आपको पढ़ना कौन सा सब्जेक्ट है। यानी कि जैसे आप इकोनॉमिक्स ले लो, आप ज्योग्राफी ले लो, आप पॉलिटिकल साइंस ले लो, आपको क्या पढ़ना है उस पर डिपेंड करता है कि आप कक्षा किस क्लास की बुक को कहाँ से उठा रहे हो और किस कक्षा तक लेके जा रहे हो, ये आपके सब्जेक्ट पे डिपेंड करता है, सबसे पहली बात। दूसरी बात की मैं एक उदाहरण के लिए आपको बता दूं कि जैसे ज्योग्राफी की अगर मैं बात करूं तो बहुत लोग बोलते हैं कि यार कक्षा 6 से लेके 12वीं तक आप पढ़ लो, आपका जो एनसीईआरटी है वो ज्योग्राफी फिनिश हो जाएगा। तो हो सकता है सबका अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है, लेकिन अगर मैं इस चैनल के माध्यम से अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर करूं ज्योग्राफी को लेके, तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप 11th और 12th का एनसीईआरटी पढ़ लेते हो ना, तो अगर मैं बोलूं कि जो बहुत लोग एडवांस बुक पढ़ते हैं तो मतलब आपका मोस्टली उस एडवांस बुक का जो पार्ट होता है वो मोस्टली 70 to 80% तो आपका एनसीईआरटी कवर कर देता है 11th और 12th का अगर आप ज्योग्राफी पढ़ लेते हो तो। ये बेसिक बात है। सो बस इस वीडियो के माध्यम से मैं थोड़ा सा आपको साथ जो भी अपने आइडिया थे, आपकी अपनी एक्सपीरियंस है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, नथिंग एल्स। और I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। सो नेक्स्ट वीडियो से मैं ज़रूर स्टडी ब्लॉग कंटिन्यू करने वाला हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा मैंने स्टडी ब्लॉग कंटिन्यू किया था, लेकिन रात को फिर मैंने बैटरी डेस होने के कारण ऑफ कर दिया था, क्योंकि मेरा जो बैटरी था वो डेस हो गया था। उसके बाद मिलते हैं फिर अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए स्टे सेफ, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम, thanks for watching. Channel पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Don't forget to press the bell icon for getting new notification. Thanks for watching. जय हिंद।